हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Education Detector में। तो आप सभी लोग कैसे हैं? आशा करता हूं आप जहां भी होंगे सुरक्षित होंगे। तो आज की gk की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए वीडियो को एंड तक अवश्य देखें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किस रूसी यात्री ने सर्वप्रथम अंतरिक्ष में कदम रखा? ए अमंडसेन ने, बी मार्शल टीटो ने, सी यूरी गागरिन ने, डी कास्परोव ने। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यूरी गागरिन ने। आपका अगला क्वेश्चन नंबर दो है, बिहार में सिंदरी किस लिए प्रसिद्ध है? ए स्टील उत्पादन, बी कोयला उत्पादन, सी रासायनिक उर्वरक, डी एल्यूमिनियम उत्पादन। तो फ्रेंड्स, आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रासायनिक उर्वरक। बिहार में सिंदरी रासायनिक उर्वरक के लिए प्रसिद्ध है। फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन नंबर तीन है, हिंदुस्तान एयरोनॉटिक्स लिमिटेड निम्नलिखित में से क्या उत्पादन करती है? ए एयरक्राफ्ट उत्पादन, बी घड़ी उत्पादन, सी बिजली उत्पादन, डी मोटरसाइकिल उत्पादन। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एयरक्राफ्ट उत्पादन। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड एयरक्राफ्ट उत्पादन करती है। फ्रेंड्स, अगर आपको जिस क्वेश्चन का आंसर पहले से पता है उस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में अवश्य बताइए। अगला क्वेश्चन नंबर चार है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? ए विद्युत तीव्रता, बी गुरुत्वाकर्षण, सी दूरी, डी त्वरण। तो फ्रेंड्स, आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी त्वरण। प्रकाश वर्ष की इकाई त्वरण है। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन नंबर पाँच है, दो बड़े जल मार्गों को जोड़ने वाले लघु मार्ग को कहते हैं। ए मरुद्वीप, बी जलसंधि, सी स्थल संयोजन, डी खाड़ी।
तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जल संधि। दो बड़े जल मार्गों को जोड़ने वाले लघु मार्गों को जल संधि कहते हैं। फ्रेंड्स, मैं जो भी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ वो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसलिए आप वीडियो में एंड तक बने रहना। अगला क्वेश्चन नंबर छः है, भारत के उत्तरी में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? ए लाल मिट्टी, बी लेटेराइट मिट्टी, सी काली मिट्टी, डी जलोढ़ मिट्टी। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जलोढ़ मिट्टी। भारत के उत्तरी में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। फ्रेंड्स, आपको जिस क्वेश्चन का आंसर पहले से पता है उस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में अवश्य बताइए। अगला क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? ए अमेजन नदी, बी कांगो नदी, सी नील नदी, डी टिग्रिस नदी। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमेजन नदी। अमेजन नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगला क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्न में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के अधिकार में नहीं है? ए भारत का मुख्य न्यायाधीश, बी लोकसभा अध्यक्ष, सी थल सेना अध्यक्ष, डी वित्त आयोग। फ्रेंड्स, आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट में दीजिए, हम आपका आंसर कमेंट में देखेंगे। अगला क्वेश्चन नंबर नौ है, वायु में हाइड्रोजन जब जलने लगती है तब क्या पैदा करती है? A ammonia, B methane, C जल, डी कार्बोनिक अम्ल। आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जल। वायु में हाइड्रोजन जब जलने लगती है तब जल पैदा करती है। अगला क्वेश्चन नंबर दस है, मोर एक ऐसा पक्षी है जो अंडे नहीं देता, तो मोर के बच्चे कैसे पैदा होते हैं?
सही आंसर हो जाएगा क्योंकि मोरनी अंडे देती है, मोर नहीं। फ्रेंड्स, ये IAS me Pucha Gaya question है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में बना बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और जितना हो सके उतना आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स तक शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।